नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे दिन की बड़ी खबर की। कर्नाटक को आखिरकार नया मुख्यमंत्री मिल गया है। कर्नाटक के गृह मंत्री बसवराज बोम्मई अब राज्य के नए मुख्यमंत्री होंगे। जी हां, वो शपथ ले रहे हैं। बीजेपी विधायक दल की बैठक के दौरान बी एस येदियुरप्पा ने बसवराज बोम्मई के नाम पर प्रस्ताव रखा, जिसका समर्थन सबसे पहले गोविंद करजोल ने किया और फिर सभी विधायकों ने इसका समर्थन स्वीकार किया। बसवराज बोम्मई कुछ ही देर में अब यहां पर कुछ और मंत्रियों के साथ शपथ लेते हुए नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री बोम्मई के साथ साथ कर्नाटक में तीन उप मुख्यमंत्री भी बनाए जाएंगे और शपथ ग्रहण समारोह जो है वो पूरी तरह से शुरू हो चुका है। वो तेईसवें कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। दो हज़ार आठ में बीजेपी में शामिल हुए, दो हज़ार इक्कीस में मुख्यमंत्री का ताज मिल रहा है। सूत्रों के मुताबिक जो नेता उप मुख्यमंत्री बनाए जाएंगे उनमें आर अशोक वोकलिंगा समुदाय से आते हैं, गोविंद करजोल जो एस सी समुदाय से आते हैं और येदियुरप्पा की सरकार में भी मुख्यमंत्री थे और श्रीराम बालू एस टी समुदाय से रहे हैं। ऐसा करके बीजेपी राज्य के जातीय गणित को साध लेना चाहती है। कर्नाटक बीजेपी नेता और कर्नाटक के प्रभारी अरुण सिंह ये भी बताते हैं कि यह फैसला सभी विधायकों से सर्वसम्मति से लिया गया है और तस्वीरें आप देख सकते हैं। उन्होंने गृह मंत्री के तौर पर भी अच्छा कार्य किया है और उम्मीद है कि अच्छे मुख्यमंत्री भी साबित होंगे। एक दिन पहले येदियुरप्पा ने अपने पद से इस्तीफे का ऐलान किया था। मुख्यमंत्री बोम्मई राजनीति रूप से प्रभावशाली लिंगायत समुदाय से ताल्लुक रखते हैं। उनके पिता एस आर बोम्मई भी राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो आखिरकार शपथ ग्रहण समारोह शुरू हो चुका है और बधाइयों का दौर भी शुरू हो चुका है। महाराष्ट्र में मानसूनी बारिश का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। मुंबई के अंधेरी इलाके में मंगलवार रात एक चार मंजिला इमारत ढह गई। इस घटना में पांच लोगों के घायल होने की सूचना है। घायल लोगों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है। इस मामले में अभी आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है। बीते शुक्रवार भी मुंबई के गोवंडी इलाके में सुबह चार बजकर अट्ठावन मिनट पर एक इमारत गिर गई थी, जिसमें चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई थी और ग्यारह लोग बुरी तरह से घायल हो गए थे। ये एक रिहायशी इमारत थी। इस हादसे में मरने वाले सभी लोग एक ही परिवार के सदस्य थे। हादसे में घायल सभी लोगों की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है। घायलों को घाटकोपर में स्थित उपचार के लिए राजवाड़ी अस्पताल और सायन के लोकमान्य तिलक मेमोरियल अस्पताल में भर्ती कराया गया। हालांकि घायल लोगों में से दो की अस्पताल में ही मौत हो गई। ये घटना मुंबई के गोवंडी इलाके में शिवाजी नगर के प्लाट नंबर तीन की है। इस हादसे की सूचना मिलते ही बी एम सी और दमकल कर्मी बचाव कार्य के लिए मौके पर पहुंच गए थे। घटनास्थल पर बचाव कार्य के लिए दमकल के सात गाड़ियां और दमकल विभाग की एक बचाव वैन, पुलिस और अन्य एजेंसियों के कर्मी भी मौजूद रहे। तो ये पहला हादसा नहीं है। मुंबई में इस तरह की रिहायशी इमारतों के गिरने की घटनाएं जो हैं वो लगातार आती हैं। मुंबई के अंधेरी में यह हादसा हुआ है, जहां पर चार मंजिला इमारत गिर गई, जिसमें कई लोग दब गए हैं, कईयों की मौत हो गई है। इससे पहले अगर बीते शुक्रवार की हम बात करें तो भारी बारिश की वजह से वहां पर एक और इमारत गिरी थी, जिसमें एक ही परिवार के कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। अगले साल होने वाले uttar pradesh विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी लगातार मजबूती के साथ काम कर रही है। सूत्रों के मुताबिक uttar pradesh के भाजपा सांसद दिल्ली में पार्टी प्रमुख जे पी नड्डा से मुलाकात कर सकते हैं। बुधवार और गुरुवार दो दिनों तक चलने वाली इस बैठक में विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा की जाएगी। सूत्रों ने बताया कि यू पी के मुख्यमंत्री योगी के साथ उनके दो डिप्टी सी एम दिनेश शर्मा और केशव प्रसाद मौर्य भी बैठक में मौजूद रहेंगे। इस दौरान लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सभी भाजपा सांसदों को बैठक में भाग लेने के लिए कहा गया है। सूत्रों ने कहा है कि बैठक में उनके निर्देश दिया जाएगा कि वे अपने निर्वाचन क्षेत्रों में लोगों तक पहुंचे और उनके सामने आने वाली समस्याओं से अवगत रहें। उन्हें अपने निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों के साथ भागीदारी बढ़ाने के लिए भी कहा गया है। इसके अलावा सांसदों को अपने क्षेत्र के लोगों को राज्य और केंद्र सरकार दोनों द्वारा किए गए कार्यों से अवगत कराने के लिए भी कहा जा सकता है। तो यू पी विधानसभा चुनाव को लेकर दिल्ली में जे पी नड्डा बैठक करने वाले हैं। बैठक आज से शुरू होगी, दो दिवसीय बैठक है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल हो सकते हैं, दोनों डिप्टी सी एम भी शामिल हो सकते हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव uttar pradesh के बेहद नजदीक है। फरवरी में ये चुनाव कराए जा सकते हैं। तो ऐसे में बी जे पी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। अपने साढ़े चार सालों का काम लगातार जनता तक पहुंचाने की कवायदें तेज कर दी गई हैं। इसके अलावा विपक्षी दल भी पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रहे हैं, लेकिन बी जे पी बूथ स्तर से लेकर गांव-गांव तक, हर घर हर परिवार तक पहुंच रही है और अपना मैनिफेस्टो जो है वो जनता तक पहुंचा रही है। क्या क्या उपलब्धियां सरकार की रही हैं इन साढ़े चार सालों में, वो सभी जनता तक पहुंचाई जा रही हैं। किश्तवाड़ा के गुलाबगढ़, चतौशी और हंजर इलाकों में बारिश कहर बनकर बरसी है। बारिश के साथ साथ यहां बादल फटने से नालों में उफान आ गया, जिसकी चपेट में आने से जान और माल का काफी नुकसान हुआ है। हंजर में आज तड़के बादल फटा, जिसकी चपेट में आने से आठ घर मिट्टी में दफन हो गए। बताया भी जा रहा है कि इन घरों में रहने वाले परिवारों के करीब तीस सदस्य अब भी लापता हैं। अंदाजा आप लगा सकते हैं कि ये बारिश कहर बनकर किस कदर परिवारों पर टूट रही है। हालांकि चार शव बरामद हो चुके हैं। पूरे इलाके में रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है। डी सी किश्तवाड़ा ने इस बात की जानकारी देते हुए कहा है कि हंजर गांव पहाड़ी इलाका है जो करीब बीस किलोमीटर लंबा है। दुर्गम माने जाने वाले इस इलाके में वहां जाने की कोई सुविधा नहीं है। बचाव दल मदद के लिए निकल गया है, परंतु उसे पहुंचने में अभी समय लग सकता है, इसलिए वहां की वास्तविकता स्थिति के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। आसपास के इलाकों से यही सूचना मिली है कि हंजर में आज घरों वाला एक कस्बा बाढ़ की चपेट में आकर पूरी तरह से बह गया है। ये चार शव भी बचाव दल को रास्ते में मिले। अभी तक स्थानीय लोगों ने ही बचाव कार्य जारी रखा हुआ है। जल्द ही सेना के जवान और बचाव दल मौके पर पहुंच जाएगा। किश्तवाड़ा में बारिश का कहर लगातार बना हुआ है। बादल फटने से करीब आठ घर तबाह हो गए हैं, चार लोगों के शव मिल चुके हैं और बाकी लोगों का अब तक कुछ पता नहीं चल पाया है। ऐसे में राहत बचाव की टीम तो पूरी तरह से अलर्ट है, लेकिन उसके बावजूद भी जो राहत बचाव का काम है वो नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इतनी बारिश हो रही है कि जो राहत बचाव का दस्ता है वो भी समय पर लोगों तक पहुंचने में कहीं ना कहीं चूकता हुआ नजर आ रहा है। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से नदियां जो हैं वो सैलाब बनती हुई नजर आ रही हैं। नदियां उफान पर हैं, नाले पूरी तरह से भर गए हैं। जो पहाड़ी इलाके हैं वहां पर पहाड़ दरक रहे हैं तो कहीं बादल फट रहे हैं, वहीं निचले इलाकों में कहर बनकर बारिश लोगों पर टूटती हुई नजर आ रही है। अब तक कई लोगों की जान जा चुकी है, कई घर जो हैं पूरी तरह से तबाह हो चुके हैं, कई लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भी पहुंचाया जा चुका है, लेकिन अभी तक भी ये बारिश खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। कई इलाकों में रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। हिमाचल प्रदेश में रेड अलर्ट के बीच शिमला में भारी बारिश से भूस्खलन और चट्टानें गिरने का सिलसिला जारी है। शिमला के पांथा घाटी में भारी बारिश से भूस्खलन हुआ है। मलबे में कई गाड़ियां दब गई हैं, सड़कें बंद हो गई हैं और पानी ठप हो गया है, जिससे काफी लोग प्रभावित हो रहे हैं। पीने का पानी उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। राजधानी शिमला में शहर में मंगलवार रात से जारी भारी बारिश से काफी नुकसान हुआ। कई गाड़ियां मलबे में दब गई हैं, रास्ते बंद हैं, पानी की सप्लाई भी बंद हो गई है। इससे पहले हिमाचल प्रदेश में रेड अलर्ट के बीच शिमला और लाहौल स्पीति में भारी बारिश से भूस्खलन और चट्टानें गिरने का सिलसिला मंगलवार को भी जारी रहा। लाहौल स्पीति में जगह जगह भूस्खलन से करीब साठ पर्यटक और स्थानीय वाहन फंस गए हैं। वहीं चंबा जिले में भरमौर पठानकोट एन एच पर चनेड़ के पास देर रात भारी बारिश से हुई भूस्खलन को हटाने में जुटी जे सी बी को हेल्पर साथ में बह रहे नाले के तेज बहाव में बह गया। अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितनी भारी तबाही पहाड़ों में इन दिनों मची हुई है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, शिमला में भी सड़कें पूरी तरह से बंद हैं। वहीं एस डी एम नवीन तर्मा ने बताया कि सुनील कुमार निवासी सुरकुंड पंचायत गांव कुंडल की तलाशी की जा रही है। लाहौल स्पीति के छह नालों में बाढ़ आई हुई है, जिसकी वजह से कई लोग इस बहाव में बहते हुए नजर आए हैं। कुछ लोगों को बचाया गया है, लेकिन अब भी कुछ लोग लापता बताए जा रहे हैं। कई वाहनों को भी भारी नुकसान हुआ है। जो गाड़ियां पर्यटक स्थलों पर जा रही थी उन्हें पूरी तरह से रोक दिया गया है, रूट को डाइवर्ट किया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कहर बनकर जो पहाड़ हैं वो दरकते हुए नजर आ रहे हैं। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं शिमला की। शिमला में कई सड़कें पूरी तरह से बंद हैं, गाड़ियां पूरी तरह से तबाह होती हुई नजर आ रही हैं। इसके अलावा जो लोग हैं वो भी काफी परेशान हैं, जान माल का नुकसान हुआ है, कई पाइपलाइन टूट गई हैं, तो ऐसे में पीने का पानी भी लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा है।
भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन करते हुए नॉकआउट में चरण में जगह बना ली है। ग्रुप जे के अपने दूसरे मुकाबले में सिंधु ने हांगकांग की चियोंग एनगॉन यी को आसानी से इक्कीस नौ और इक्कीस सोलह से हराया है। महिला सिंगल्स में भारत की एकमात्र चुनौती सिंधु ने छत्तीस मिनट में ये मुकाबला अपने नाम किया। वर्ल्ड नंबर सात सिंधु ने चियोंग एंगयोंग यी के खिलाफ अपना रिकॉर्ड छह शून्य कर लिया है। इससे पहले एंगयोंग यी के खिलाफ पांच मुकाबलों में भी सिंधु ने जीत हासिल की थी। पहले गेम में पीवी सिंधु अपनी प्रतिद्वंद्वी पर पूरी तरह से हावी रही, जिसका नतीजा ये हुआ कि सिंधु ने पहला गेम महज पंद्रह मिनट में ही जीत लिया। दूसरे गेम की शुरुआत में सिंधु ने चार पॉइंट्स की बढ़त बना ली, लेकिन एनगोंग यी ने शानदार वापसी की और वहां ग्यारह से दस से आगे हो गई। सिंधु ने गेम अंतराल के बाद बेजोड़ वापसी करते हुए तेरह से बारह की बढ़त बना ली है। सिंधु उसके बाद पूरे फॉर्म में दिखाई दी और लगातार पांच अंक हासिल कर स्कोर उन्नीस से चौदह कर दिया है। यानी कि सिंधु ने किस मिनट में दूसरा गेम जीतकर मैच अपने नाम कर लिया। तो पीवी सिंधु ने अपनी जगह जो है वो पक्की कर ली है, यानी कि मेडल जीतने के लिए अपनी जगह जो है वो पूरी कर ली है। और कहीं ना कहीं अब पूरे भारत को आस है पीवी सिंधु से कि वो जल्द ही कोई ना कोई मेडल भारत के नाम जरूर करेंगी। तो लगातार दूसरा मैच जीतकर नॉकआउट में सिंधु पहुंच गई हैं। पूरा भारत इसको लेकर बेहद खुश है। आपको बता दूं कि इक्कीस साल बाद टोक्यो ओलंपिक्स में भारत को मेडल मिला है और वो मेडल चानू लेकर आई हैं। और ये बहुत अच्छी बात है कि भारत में महिला ने ये पहला मेडल जीता है। तो ऐसे में लगातार सभी महिलाओं से जो भी खिलाड़ी हैं जिन्होंने भाग लिया है उन सबसे उम्मीद की जा रही है कि वो भारत को जरूर मेडल दिलाएंगी। अब पीवी सिंधु से भी उम्मीद लगातार जताई जा रही है क्योंकि उन्होंने नॉकआउट में अपनी जगह बना ली है। तो लगातार दूसरा मैच जीतकर नॉकआउट में पहुंची हैं पीवी सिंधु और अब इंतजार मेडल का है। पोर्नोग्राफी केस में अरेस्ट राज कुंद्रा की कंपनी के खिलाफ एक नया केस दर्ज किया गया है, लेकिन इस केस में राज का नाम नहीं है। ये एफ I R Raj Kundra की कंपनी हॉट शॉट गहना वशिष्ठ के खिलाफ दर्ज कराई गई है। इसमें चार प्रोड्यूसर्स के नाम भी शामिल हैं। ये केस एक मॉडल ने दर्ज किया है जिन्होंने बताया कि उन्हें एडल्ट कंटेंट वाली फिल्म में काम करने को मजबूर किया गया था। मॉडल ने मुंबई क्राइम ब्रांच को संपर्क किया था और उन्होंने बताया कि उन्हें बड़ी बजट की फिल्म का वादा कर एडल्ट कंटेंट वाली फिल्म में काम कराया गया था। पूरे मामले को सुन क्राइम ब्रांच ने मॉडल को एफ I R दर्ज करने को कहा। चूंकि यह घटना मालवानी क्षेत्र की है, इसलिए केस भी मालवानी पुलिस थाने में दर्ज कराया गया। इस केस में गहना वशिष्ठ हॉटशॉट कंपनी के प्रोड्यूसर्स का नाम और इस कंपनी के मालिक राज कुंद्रा हैं। राज कुंद्रा का नाम इस केस में नहीं है, लेकिन इससे राज की मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही। मालवानी पुलिस थाने में दर्ज ये केस मुंबई क्राइम ब्रांच को ट्रांसफर किया जाएगा, जो कि आगे इसकी जांच भी कर सकती है। यानी ये कहा जा सकता है कि राज कुंद्रा की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं और राज की जो कारनामे हैं उन पर से परत दर परत पर्दे उठते हुए नजर आ रहे हैं। तो राज कुंद्रा की कंपनी पर एक और केस दर्ज हुआ है। एक मॉडल ने ये केस दर्ज कराया है। इसके साथ ही अभिनेत्री गहना वशिष्ठ समेत चार प्रोड्यूसर्स के खिलाफ भी एफ I R दर्ज हुई है और उम्मीद ये है कि आने वाले समय में ये जो केस है वो भी क्राइम ब्रांच को दे दिया जाएगा। आपको बता दें कि इससे पहले ये भी जानकारी मिली थी कि ई डी भी इस पूरे मामले में जांच कर सकती है। तो अभी राज कुंद्रा जेल में है, अभी चौदह दिन की फिर से न्यायिक हिरासत में उन्हें भेजा गया है, लेकिन उन्हें जमानत मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। लगातार उनसे पूछताछ की जा रही है। इससे पहले भी उनसे कितनी बार पूछताछ हो चुकी है। उनकी पत्नी अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी से भी पूछताछ हो चुकी है। उनके साथ जो काम करते थे, जिनका नाम शामिल था, उनसे भी लगातार पूछताछ जारी है। कोरोना वायरस के संक्रमण की तीसरी लहर आने की आशंका के बीच विशेषज्ञों की ये नई भविष्यवाणी महामारी के भय को काफी हद तक कम करने वाली है। देश में वर्तमान समय में कोरोना संक्रमण की स्थिति देखते हुए आई I T Kanpur के विशेषज्ञों का आंकलन है कि अगर नया वेरिएंट नहीं आया तो तीसरी लहर का खतरा टल सकता है। आई I T Kanpur के प्रोफेसर मणिंद्र अग्रवाल और उनकी टीम ने सूत्र मॉडल के माध्यम से जो आंकलन किया उसके मुताबिक वर्तमान के वेरिएंट की रफ्तार धीमी पड़ चुकी है और नए मामले आने भी कुछ कम हो गए हैं। केरल और महाराष्ट्र में संक्रमण की रफ्तार घट बढ़ सकती है। उत्तर के राज्यों में लगभग जो हर्ड इम्यूनिटी आ गई है उसके केस कम आ रहे हैं। मौजूदा समय में संक्रमण दर घटकर करीब तीस हजार प्रतिदिन आ गई है। विशेषज्ञों का कहना है कि टीकाकरण, मास्क का उपयोग और शारीरिक दूरी के पालन की अनिवार्यता बरकरार रखी जाए। अगर ऐसा होता है तो हम तीसरी लहर को टाल सकते हैं। कोरोना केस बढ़ने पर लॉकडाउन के उपयोग से संक्रमण की चेन टूट सकेगी। प्रोफेसर अग्रवाल के मुताबिक नए वेरिएंट न आने पर तीसरी लहर की आशंका नहीं के बराबर है। केस बढ़ भी सकते हैं, लेकिन पिछली लहर की तरह भयावहता नहीं होगी। कोरोना समाप्त नहीं हुआ है, कोरोना खत्म नहीं हुआ है, ऐसे में सावधानी बरतने की आवश्यकता है। तो कोरोना थर्ड वेव को लेकर विशेषज्ञों की नई भविष्यवाणी सामने आई है। अगर नया वेरिएंट नहीं आया तो खतरा टल सकता है, यानी कि जो तीसरी लहर होगी, मामले तो आएंगे लेकिन दूसरी लहर की तरह भयावहता उनमें नहीं रहेगी। जिस तरह की तस्वीरें हमने दूसरी लहर में देखी थी वैसी स्थिति नहीं होगी, लेकिन हमें प्रोटोकॉल्स का पालन करना है, मास्क जरूर लगाना है, सामाजिक दूरी बना के रखनी है और अगर जिस एरिया में ज्यादा मामले आ रहे हैं उन्हें कंटेनमेंट जोन में तब्दील करना है, तभी हम थर्ड वेव से बच सकते हैं और आने वाले समय में भी हम लॉकडाउन जैसी स्थिति से बच सकते हैं।
देश में कोरोना संक्रमण के मामले एक बार फिर से बढ़े हैं। पांच दिनों बाद चालीस हजार से ज्यादा नए केस दर्ज हुए हैं। बुधवार सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जा, जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले चौबीस घंटों में तिरालीस हजार से ज्यादा नए कोरोना केसेस आए हैं और छह सौ चालीस संक्रमितों की जान चली गई। वहीं पिछले चौबीस घंटे में इकतालीस हजार से ज्यादा लोग ठीक भी हुए हैं, यानी कि कल तेरह सौ छत्तीस एक्टिव केस बढ़ गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो सत्ताईस जुलाई तक देश भर में चवालीस करोड़ इकसठ लाख कोरोना वैक्सीन के डोज दिए जा चुके हैं। बीते दिन चालीस लाख दो हजार टीके लग गए हैं। वहीं भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के अनुसार अब तक छियालीस करोड़ नौ लाख कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। बीते दिन सत्रह दशमलव तीन छह लाख कोरोना सैंपल टेस्ट किए गए, जिसका पॉजिटिविटी रेट तीन फीसदी से कम है। देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव तीन चार फीसदी है, जो कि हमें शून्य तक पहुंचानी है, जबकि रिकवरी रेट संतानवे फीसदी से ज्यादा है, जो कि हमें हंड्रेड परसेंट करना है। एक्टिव केस एक पॉइंट दो सात फीसदी है। कोरोना एक्टिव केस मामले में दुनिया में भारत सातवें स्थान पर है। कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे नंबर पर है, जबकि अमेरिका, ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा मौत भारत में हुई है। तो थर्ड वेव को लेकर वैज्ञानिक लगातार चेता रहे हैं। ऐसे में हमें पूरा ध्यान रखना है कोरोना के जो नियम हैं उनका। अगर हम ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में हम थर्ड वेव से बच सकते हैं, लॉकडाउन जैसी सख्त जो नियम होते हैं उनसे बच सकते हैं। लेकिन अगर हम लापरवाही करते हैं तो फिर थर्ड वेव में हमें और ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ सकती है, क्योंकि लगातार विशेषज्ञ ये कह चुके हैं कि जो थर्ड वेव है वो ज़्यादा बच्चों पर इफेक्टिव हो सकती है। तो एक बार फिर से कोरोना के मामले देश में बढ़े हैं। करीब कई दिनों बाद ऐसा हुआ है कि चालीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। ये जो आंकड़ा है वो बढ़ना नहीं चाहिए, वो निरंतर घटना चाहिए, तभी हम ये कह सकते हैं कि हम सेकेंड वेव से पूरी तरह से बाहर निकल चुके हैं। लेकिन अभी ये मान लेना कि कोरोना पूरी तरह से खत्म हुआ है, सेकेंड वेव पूरी तरह से खत्म हो चुकी है, ये सही नहीं होगा। हमें अभी से ही पूरी तरह से अलर्ट रहना है थर्ड वेव को लेकर। झारखंड में मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कहा है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस के लिए अनुग्रह अनुदान के लिए राज्य कोष से कुल दस करोड़ रुपए का बजटीय प्रावधान किया गया है। उन्होंने सारे जिलों को पत्र लिखकर प्रावधान के तहत अनुदान देने को कहा है। उन्होंने कहा है कि अधिकतम पैंसठ साल तक के जिन मजदूरों ने किसी वित्तीय वर्ष में कम से कम पंद्रह दिनों तक मनरेगा में काम किया, उनका उस वित्तीय वर्ष और अगले वित्तीय वर्ष में मृत्यु या दुर्घटना में मृत्यु या अप्राकृतिक मृत्यु हो सकती है, तो उनके वैध उत्तराधिकारी या दुर्घटना से पीड़ित श्रमिक को अनुग्रह अनुदान की राशि को भुगतान किया जाएगा। आंशिक रूप से विकलांग होने पर सैंतीस हजार पांच सौ रुपए, दुर्घटना में मृत्यु या प्राकृतिक मृत्यु होने या स्थायी रूप से विकलांग होने पर पिछहत्तर हजार रुपए और सामान्य मृत्यु होने पर राशि तीस हजार रुपए दी जाएगी। मनरेगा योजना में निर्मित ढोबा में डूब कर मरने वाले मृतकों के आश्रितों को पचास हजार रुपए मिलेंगे। मनरेगा आयुक्त ने सभी जिलों के उप विकास आयुक्तों को एक सप्ताह के अंदर ऐसे सभी मृत श्रमिक या दुर्घटना से पीड़ित श्रमिकों को चिन्हित कर सूची विभाग को उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। ये भी निर्देश दिया है कि ऐसे किसी प्रकार की घटना होने पर तुरंत विस्तृत जांच की जाए, मामला सही पाए जाने पर चौबीस घंटे के अंदर आश्रित या पीड़ित को राशि उपलब्ध कराई जाए। तो मनरेगा मजदूरों को अनुग्रह अनुदान मिलेगा, जिसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और चौबीस घंटे में ये धनराशि जो है वो दी जाएगी, जिसमें पचास हजार, पैंतीस हजार, पिछहत्तर हजार तक की धनराशि है। ये मनरेगा मजदूरों के लिए है सिर्फ। अगर काम के समय उनकी मृत्यु हो जाती है या फिर प्राकृतिक आपदा के कारण उनकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसे में उनको ये राशि दी जाएगी, वो भी चौबीस घंटे के भीतर, ऐसे निर्देश दिए गए हैं। कैबिनेट ने केंद्र की तर्ज पर राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशनधारियों का महंगाई भत्ता ग्यारह प्रतिशत बढ़ाने के प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी है। एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस के प्रभाव से महंगाई भत्ते की दर सत्रह से बढ़कर अट्ठाईस प्रतिशत करने पर सहमति दी गई है। साथ ही राज्य सरकार के पेंशनधारी और पारिवारिक पेंशन भोगियों को भी एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस के प्रभाव से महंगाई भत्ते में वृद्धि का लाभ देने का फैसला किया गया है। वहीं झारखंड मोटर गाड़ी नियमावली दो हज़ार इक्कीस के प्रारूप पर स्वीकृति दी गई है। नियमावली के नियम छह के अंतर्गत कई प्रकार के देय शुल्क में लगभग दोगुनी वृद्धि का फैसला किया गया है। भारतीय मुद्रांक अधिनियम अठारह सौ निन्यानवे की अनुसूचित एक क में संशोधित करने और बिहार मनोरंजन ड्यूटी कोर्ट फीस और मुद्रांक अभिभार संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस की धारा पांच को निरस्त करने पर सहमति दी है। साथ ही बिहार मनोरंजन ड्यूटी कोर्स फीस और मुद्रक अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस की धारा पांच के तहत लगने वाले अतिरिक्त एक सौ दस फीसदी अधिभार को निरस्त करने का निर्णय भी लिया गया है। कैबिनेट सचिव वंदना डाडले ने बताया कि सत्ताईस जुलाई को मंत्रिमंडल ने उन्नीस प्रस्तावों पर सहमति जताई है। तो झारखंड में डी ए सत्रह से बढ़कर अट्ठाईस प्रतिशत हो गया है। डी एल के लिए अब आपको ज्यादा पैसे भी देने होंगे। छत्तीसगढ़ में गहराए सियासी संकट के बीच हर घंटे बदलते राजनीतिक घटनाक्रम के रूप में याद रखा जाएगा। लंबे समय से शांत चल रहे सियासी माहौल में कांग्रेस विधायक बृहस्पति सिंह के आरोपों ने भूचाल ला दिया है। बृहस्पति विवाद का रास्ता तलाशने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने एक दिन में तीन बार मंत्रियों के साथ बैठक की। पहली बैठक मंत्री टी एस सिंहदेव के सदन की कार्रवाई छोड़कर जाने के बाद हुई। दूसरी बैठक में सिंहदेव खुद शामिल हुए, लेकिन देर शाम मुख्यमंत्री निवास में हुई बैठक में सिंहदेव नहीं पहुंचे। कांग्रेस के उच्च पदस्थ सूत्रों की माने तो सिंहदेव के नहीं पहुंचने के बाद ये साफ हो गया कि वो किसी भी तरह के समझौते के मूड में नहीं है। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी पी एल पुनिया ने देर रात बृहस्पति सिंह को कारण बताओ नोटिस भी जारी करके जवाब मांगा है। मुख्यमंत्री निवास पर देर शाम हुई बैठक में चुनिंदा मंत्री पहुंचे थे। सूत्रों की माने तो विधानसभा से लौटने के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पार्टी नेतृत्व को घटनाक्रम की जानकारी दी है। वहां इस विवाद को जल्द से जल्द सुलझाने को कहा गया है। उसके बाद मुख्यमंत्री ने अपने रणनीतिकारों से मंत्रियों की आपात बैठक भी बुलाई है। इसमें मंत्री ताम्रध्वज साहू, रविंद्र चौबे, जयसिंह अग्रवाल, क्वासी लखमा, डॉक्टर प्रेम सिंह टेकाम और अनिल भेंडिया शामिल हुए। वहीं भारी गहमागहमी के बीच पूरे दिन का तनाव दूर कर, करने मंत्री सिंहदेव राजकुमार कॉलेज पहुंचे और देर शाम तक बैडमिंटन भी खेलते हुए नजर आए हैं। तो भूपेश बघेल ने मंत्रियों से मंथन किया है मंत्रियों के साथ और ये बैठकों का दौर लगातार जारी है। झारखंड में सरकार गिराने की साजिश की जांच कर रही पुलिस को सी सी टी वी फुटेज के कई साक्ष्य मिले हैं। जांच के लिए दिल्ली पहुंची पुलिस की टीम ने होटल विवांता के सी सी टी वी फुटेज की जांच की। इनमें होटल से निकलने के बाद झारखंड के तीनों विधायक के राजकुमार बलखड़े के साथ जाने की बात सामने आई है। पुलिस की टीम अभी भी दिल्ली में कैंप कर रही है ताकि मामले को और साक्ष्य एकत्र किए जाएं। साक्ष्य एकत्र करने के बाद पुलिस इसे अनुसंधान के दौरान न्यायालय में प्रस्तुत करेगी। उल्लेखनीय है कि इस मामले में जेल गए अभिषेक दुबे ने अपने बयान में बताया कि रांची से दिल्ली एयरपोर्ट जाने के बाद एयरपोर्ट से तीनों विधायक एक साथ इनोवा गाड़ी से होटल विवांता पहुंचे थे। पांच मिनट के बाद वहां एक मर्सिडीज गाड़ी भी पहुंची। इसके बाद जय कुमार बेलखड़े तीनों विधायक को गाड़ी में अपने साथ लेकर कई बड़े नेताओं के आवास गए। इधर रांची में पुलिस की टीम ने जांच के दौरान होटल लिलेक का सी सी टी वी फुटेज हासिल कर लिया है। फुटेज में जयकुमार बिलखड़े दिख रहे हैं। इससे इस बात की पुष्टि होती है कि वे छापेमारी के दौरान होटल में ही मौजूद थे। उनके साथ होटल में महाराष्ट्र के मोहित भारतीय, आशुतोष ठक्कर और अमित कुमार यादव भी शामिल थे, क्योंकि पुलिस ने अनुसंधान की कड़ी में उनके आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी होटल से बरामद की है। इस तरह से पुलिस की जांच में तकनीकी और भौतिक साक्ष्य मिले हैं। उनके आधार पर जयकुमार बलखड़े सहित चारों के रांची आने की पुष्टि हुई। हालांकि जयकुमार बेलखड़े ने अपने बयान में कहा कि वो कभी झारखंड गए ही नहीं हैं। मध्य प्रदेश में नगरीय निकाय चुनाव फिलहाल नहीं होंगे। मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग ने मंगलवार को हाईकोर्ट में बताया कि कोरोना वायरस की संभावित तीसरी लहर का आंकलन करने के बाद ही इस बारे में कोई फैसला लिया जा सकता है। राज्य निर्वाचन आयोग ने हाईकोर्ट में पेश अपने जवाब में बताया कि सीमांकन, आरक्षण और चुनाव की प्रक्रिया से संबंधित कई याचिकाएं अदालतों में लंबित हैं। इन पर फैसला आने और कोरोना की तीसरी लहर का आंकलन करने के बाद निर्वाचन आयोग राज्य सरकार से इस बारे में विचार विमर्श करेगा। इसके बाद ही चुनाव कराए जाएंगे। इससे पहले राज्य निर्वाचन आयोग ने पंद्रह जुलाई की बैठक में प्रदेश में स्थानीय निकाय चुनाव की तैयारी करने के निर्देश दिए थे। आयोग ने कहा था कि राज्य में पंद्रह सितंबर से तीन सौ सैंतालीस नगरीय निकायों और दिसंबर से पंचायत चुनावों की तैयारियां शुरू कर दी जाएं। हाईकोर्ट में याचिका दायर कर इस पर रोक लगाने की भी मांग की गई थी। याचिका में कहा गया था कि अगर स्थानीय निकायों के चुनाव होते हैं तो पूरा सरकारी तंत्र इससे प्रभावित हो जाएगा। इस बीच अगर कोरोना की तीसरी लहर आई तो हालत बेहद खतरनाक हो जाएंगे। याचिका में पश्चिम बंगाल सहित पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव और यू पी के पंचायत चुनाव का हवाला देते हुए मांग की गई कि एम पी में नगरीय निकाय और पंचायत के चुनाव कोरोना की तीसरी लहर की वजह से आगे बढ़ा दिए जाएं। एन डी ए में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, विपक्ष तो इसका दावा करता ही था। कई बार एन डी ए से जुड़े लोगों ने भी ये कह दिया है कि एन डी ए में सब कुछ ठीक नहीं है। कुछ दिनों पहले ही वी I P के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पशुपालन और मत्स्य मंत्री मुकेश सहनी ने यहां तक कहा कि एन डी ए में मंत्री और विधायकों की नहीं सुनी जाती। अब आर जे डी के विधायक भाई वीरेंद्र ने एक बड़ा बयान दे दिया है कि पंद्रह अगस्त को तेजस्वी यादव ही मुख्यमंत्री बनकर पटना के गांधी मैदान में झंडा फहराएंगे। भाई वीरेंद्र के इस बयान के बाद बिहार की सियासी गलियारों में खलबली मच गई। राजनीतिक जनता दल और विधायक भाई वीरेंद्र ने एन डी ए में हो रहे घटनाक्रम को खेला बताया है। कहा है कि इस खेले से बिहार की सियासत में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। नीतीश कुमार की सरकार गिरने वाली है। स्वतंत्रता दिवस के दिन पंद्रह अगस्त को तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन गांधी मैदान में तिरंगा फहराते हुए नजर आएंगे। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।